Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो आज है 20 October और आज के सेशन में 20 October से संबंधित Current Affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। किस देश ने मध्यम दूरी के अवाबील हथियार प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? भारत, जापान, ईरान या फिर पाकिस्तान? इस सवाल का आंसर आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला सवाल, उड़ीसा के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखेंगे उड़ीसा के नए राज्यपाल बन गए हैं रघुवर दास, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। इसी के साथ आप याद रखेंगे कि इंद्र सेना रेड्डी नल्लू, इन्हें त्रिपुरा का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स, ये जो रघुवर दास हैं जो कि उड़ीसा के नए गवर्नर बने हैं, ये 2014 से 2019 तक झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं राज्यपालों की नियुक्ति कैसे की जाती है, यानी कि राज्यपाल से संबंधित जो संविधान में महत्वपूर्ण अनुच्छेद बताए गए हैं उनके बारे में रिवीजन कर लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 153 में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। आर्टिकल 155 के अनुसार राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मोहर के तहत वारंट द्वारा नियुक्त किया जाएगा। आर्टिकल 156 के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा, लेकिन उसका जो कार्यकाल है वो 5 वर्ष का होगा, यानी कि गवर्नर का जो कार्यकाल होता है वो कितने साल का होता है? 5 साल का। अनुच्छेद 157 और 158 राज्यपाल की योग्यता और उसके कार्यालय की शर्तों को निर्धारित करते हैं। राज्यपाल को भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु पूरी कर लेना चाहिए। राज्यपाल को संसद या राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, किसी अन्य लाभ के पद पर भी नहीं होना चाहिए। राज्यपाल की स्थिति की परिकल्पना एक राजनीतिक प्रमुख के रूप में की गई है, जिसे राज्य के मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करना होता है। इसके अलावा याद करेंगे हम लोग जो आर्टिकल 153 है, इसमें कहा गया है राज्यों का राज्यपाल। आर्टिकल 154 याद रखेंगे राज्य की कार्यकारी जो शक्ति होगी वो किस में निहित होगी? राज्यपाल में। आर्टिकल 155 राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। आर्टिकल 156 राज्यपाल की पदावधि। आर्टिकल 157 राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए योग्यताएं। आर्टिकल 158 राज्यपाल के कार्यालय की शर्तें। आर्टिकल 159 कहता है राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अब आप मुझे बताइए कि राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? आर्टिकल 160 कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कार्यों का निर्वहन है। आर्टिकल 161 राज्यपाल की क्षमादार और अन्य शक्ति हैं। आर्टिकल एक राज्य की कार्यकारी शक्ति का विस्तार है। आर्टिकल एक इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जो कि आर्टिकल एक में बताया गया है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगला सवाल है कि किस राज्य ने बाघ अभ्यारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल को, बल के गठन को मंजूरी दे दी है? तो मंजूरी दी गई है अरुणाचल गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए, अरुणाचल प्रदेश की राज्य सरकार ने राज्य में बाघों की सुरक्षा के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल के गठन को मंजूरी दे दी है। इस फोर्स को नामदफा पाके कमलांग टाइगर रिजर्व में तैनात किया जाएगा। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि पाके टाइगर रिजर्व कहाँ पर है तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। भारत का इक्यावनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? श्री बुल्लू पत्थर मेघामलाई टाइगर रिजर्व। भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व रामगढ़ विषधारी है, जो कि राजस्थान में है। भारत का तिरपनवा tiger reserve Ranipur tiger reserve है और ये उत्तर प्रदेश में है। भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व जो कि हाल ही में बना है और इसका नाम है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, और ये कहाँ पर है तो ये आप अच्छे से याद कर लेंगे, ये मध्य प्रदेश में है। पलामू टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? झारखंड में है। रणथंभौर सरिस्का मुकुंदरा टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है तो ये राजस्थान में है। मेलघाट टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है। राजाजी उत्तराखंड में आता है। Pench tiger reserve, Kanha tiger reserve और बांधवगढ़, बांधवगढ़ जो टाइगर रिजर्व है ये मध्य प्रदेश में है। नागरहोल टाइगर रिजर्व और बांदीपुर टाइगर रिजर्व कर्नाटक में है। पाके टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में है। सिमलीपाल जो टाइगर रिजर्व है ये उड़ीसा में है और जिम कॉर्बेट जिसका नया नाम कर दिया गया है रामगंगा, और ये कहाँ पर है तो ये आता है उत्तराखंड में। अगला सवाल है कि जो हुडको है इसके अध्यक्ष के अध्यक्ष एवं प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है संजय कुलश्रेष्ठ, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। और संजय कुलश्रेष्ठ को हुडको के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, याद रखेंगे आप सभी। और देखिए इसकी जो स्थापना है ना वो 25 अप्रैल 1970 में होती है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ हैं जो कि सुर्खियों में रही थी, रिवीजन कर लेते हैं। आप सभी को ज्ञात होगा बीके मोहंती, बीके मोहंती ने I R E D A में वित्त निर्देशक के रूप में कार्यभार संभाल लिया है। नवनीत मुनोत याद रखेंगे association of mutual funds in India के नए चेयरमैन बने हैं।
भारत को लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए Asia Pacific Institute for Broadcasting Development General Conference के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। मुनीस कपूर याद रखेंगे आरबीआई के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं। अगला सवाल है कि किस देश के शोधकर्ता समुद्री बादल उज्ज्वलन की खोज कर रहे हैं? तो फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलियाई शोधकर्ता इस बादल की खोज में लगे हुए हैं। डिस्कस कर लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, ऑस्ट्रेलियाई शोधकर्ता अत्यधिक गर्मी के कारण ग्रेट बैरियर रीफ पर मूंगा विरंजन को कम करने के संभावित समाधान के रूप में समुद्री बादल चमकाने की अवधारणा की खोज कर रहे हैं। इस दृष्टिकोण में समुद्री जल को आकाश में स्प्रे करने के लिए पानी की बौछारों का उपयोग करना शामिल है, जिसके परिणाम स्वरूप चमकीले और सफ़ेद बादल बनते हैं। देखिए, यह बादल जिन्हें निम्न समुद्री बादलों के रूप में भी जाना जाता है, समुद्र की सतह से दूर सूर्य के प्रकाश को प्रतिबिंबित करते हैं और नीचे के समुद्र जीवन को सुरक्षा प्रदान करते हैं और संभावित रूप से मूंगा विरंजन को कम करते हैं और इनकी खोज की जा रही है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। तो अब मैप में ऑस्ट्रेलिया देख लीजिए, ये है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया में दो प्रमुख नदी बहती हैं जिन्हें हम कहते हैं मर्रे और डार्लिंग नदी। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज और ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलेगी। ऑस्ट्रेलिया में जो घास के मैदान मिलते हैं इन्हें हम कहते हैं डाउन्स, याद रखेंगे आप सभी। और ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां पर एक भी वॉल्केनो नहीं है? तो ऑस्ट्रेलिया है। आप सभी को ज्ञात होगा कि मालाबार जो एक्सरसाइज है इसका आयोजन कहाँ किया गया था, तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में किया गया था। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी को ऑस्ट्रेलियन डॉलर कहते हैं। यहाँ के पीएम है एंथनी अल्बनीज। माउंट कोजियस्को ये आपको ऑस्ट्रेलिया में ही देखने को मिल जाएगा। और जो ओसी इंडेक्स एक्सरसाइज है जिसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया भाग लेते हैं। अगला सवाल है कि कौन बांग्लादेश के बाद 2023 में लिम्फेटिक फाइलेरियासिस को खत्म करने वाला दूसरा देश बन गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे लाओ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बन गया है, यानी कि लाओस बन गया है। और ये जो लिम्फेटिक फाइलेरियासिस है ना, ये मच्छरों के काटने से फैलती है और इसे खत्म करने वाला दूसरा देश बन गया है लाओस। ठीक है, देखिए यह पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में एलएफ को खत्म करने वाला ग्यारहवां देश है। एलएफ का उन्मूलन 2030 तक संयुक्त राष्ट्र के सभी के लिए स्वास्थ्य के सतत विकास लक्ष्य में योगदान देता है। अब डिस्कस कर लेते हैं लाओस के बारे में। तो यहाँ पर आप मैप में देखेंगे, देखिए ये है इंडिया, फिर बांग्लादेश आपको यहाँ दिखाई देगा, बांग्लादेश के बाद म्यांमार, म्यांमार के बाद थाईलैंड मिलेगा, थाईलैंड के बाद आप आ जाएंगे कहाँ पर, तो लाओस में। लाओस की जो कैपिटल है उसे हम कहते हैं वियंतियाने और लाओस की जो करेंसी है इसे हम लाओ कीप का कहते हैं। क्या कहते हैं? लाओ कीप।
अगला सवाल, किस संस्थान ने सस्ते पानी की उच्च लागत शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है? तो इस रिपोर्ट को डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा जारी किया गया है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि world wide fund for nature के द्वारा इसे प्रकाशित किया गया है। फ्रेंड्स देखिए, सस्ते पानी की उच्च लागत बढ़ते वैश्विक जल संकट की चेतावनी देती है, जो अट्ठावन ट्रिलियन डॉलर के आर्थिक मूल्य, खाद्य सुरक्षा और स्थिरता के लिए खतरा पैदा करता है। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है world wide fund for nature यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं। इसका गठन 1961 में होता है। यह पर्यावरण के संरक्षण, अनुसंधान और रखरखाव संबंधी विषयों पर कार्य करती है। इसके पहला जो नाम था वो था विश्व वन्यजीव कोष। Friends, W W F living planet report, living planet index, ecological footprint calculation प्रकाशित करती है। और इसका मुख्यालय जो कि आपको याद रखना है, ये मुख्यालय आता है ग्लैंड यानी कि स्विट्जरलैंड में। अगर आपसे पूछा जाए कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो आंसर होगा ग्लैंड यानी कि स्विट्जरलैंड में। अगला सवाल है कि राष्ट्रीय हस्तशिल्प प्रदर्शनी गांधी बुनकर मेला किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो ये जो मेला है ना, ये कोलकाता में लग रहा है। कहाँ पर? याद रखेंगे कोलकाता यानी कि पश्चिम बंगाल में। देखिए, इसका मुख्य उद्देश्य देश भर में खादी वस्त्रों की मार्केटिंग को बढ़ावा देना और खादी उत्पादों के प्रति लोगों की रुचि पैदा करना है। इस मेले का आयोजन अक्टूबर तक किया जाएगा। अगला सवाल है कि पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो याद रखेंगे हॉप इनिशिएटिव, ये जो पहल है ये पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई है ताकि पंजाब को पूरी तरह से नशा मुक्त किया जा चुके किया जा सके। याद रखेंगे कौन सी पहल है, ये आपसे पूछी जा सकती है, हॉप इनिशिएटिव। ठीक है, याद रखेंगे पंजाब गवर्नमेंट ने इसे शुरू किया है। और इसकी जो शुरुआत है ना वो अमृतसर से की गई है। कहाँ से की गई है? अमृतसर से। अगला सवाल, भारत की पहली रीजनल रेल रैपिड एक्स का उद्घाटन किसके द्वारा किया जाएगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी करेंगे। तो जान लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में डिटेल से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 20 अक्टूबर को साहिबाबाद उत्तर प्रदेश से भारत की पहली रीजनल रेल रैपिड एक्स का उद्घाटन करेंगे। पहले फेज में इसका संचालन 17 किलोमीटर तक किया जाएगा, जिसमें कुल 5 स्टेशन होंगे, जैसे साहिबाबाद, गाजियाबाद, गुलधर, दुहाई और दुहाई डिपो। यह ट्रेन, ये जो ट्रेनें हैं ये 15 मिनट के अंतराल पर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेंगी और रैपिड एक्स ट्रेन में 6 कोच होंगे। फ्रेंड्स याद रखेंगे इस नाम दिया गया है नमो भारत। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आज इसका उद्घाटन करने वाले हैं। ठीक है, अगला सवाल है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्रों का शुभारंभ किया है? तो ये महाराष्ट्र में किया गया है। कहाँ पर? याद रखेंगे, महाराष्ट्र में किया गया है। यह केंद्र महाराष्ट्र के 34 ग्रामीण जिलों में स्थापित किए जा रहे हैं। इसके तहत हर एक केंद्र पर कम से कम दो व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में लगभग 100 युवाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा। कहाँ पर बात की जा रही है? तो याद रखना है महाराष्ट्र में, ठीक है। अगला सवाल जो कि शुरुआत में मैंने आपसे पूछा था कि किस देश ने मध्यम दूरी की अबाबील हथियार प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो इसका सही आंसर था पाकिस्तान। अब जान लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, पाकिस्तान ने अबाबील हथियार प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। अबाबील पाकिस्तान की जमीन से जमीन पर मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी जो रेंज है वो 2200 किलोमीटर बताई जाती है। फ्रेंड्स, अबाबील वेपन सिस्टम का प्राथमिक जो उद्देश्य है, यानी कि जैसा बताया जा रहा है कि भारत के S four hundred missile defence को ये चकमा दे सकता है। यह मिसाइल परंपरागत और परमाणु हमला करने में भी सक्षम है। तो आप याद रखेंगे इसे किसने विकसित किया है या इसका सफल परीक्षण किसने किया है, तो पाकिस्तान ने किया है, यह आपको याद रखना है। कल के सेशन का जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। निम्न में से किस जगह पानी में अधिक पोषक तत्वों के परिणाम स्वरूप शैवाल की प्राचुरता या खिलने का कारण समुद्र लाल हो गया था? तो ये घटना देखने को मिली है पुडुचेरी में, ठीक है। आरबीआई ने नियामकीय उल्लंघनों के लिए आईसीआईसी बैंक और किस बैंक पर जुर्माना लगाया है? तो कोटक महिंद्रा बैंक पर लगाया गया है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने विमान नियम 1937 में संशोधन करते हुए एयरलाइन परिवहन पायलट लाइसेंस और वाणिज्यिक पायलट लाइसेंस की वैधता पाँच साल से बढ़ाकर कितने साल कर दी है? तो याद रखना है दस साल कर दी गई है। किस मंत्रालय के सहयोग से सीआरपीएफ सर्व महिला मोटरसाइकिल अभियान 2023 यशस्विनी लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सहयोग से। उत्तर प्रदेश में 27 से 29 अक्टूबर तक श्री अन्न महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में होगा। कहाँ पर? लखनऊ। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी को मंजूरी दी है? तो कितने प्रतिशत को दी गई है? चार प्रतिशत। इस वर्ष आयुर्वेद दिवस थीम पर आयोजित किया जाएगा। तो इस बार की जो थीम होगी वो होगी वन हेल्थ के लिए आयुर्वेद। केंद्र सरकार ने 2024-25 सत्र के लिए गेहूं के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपए बढ़ाया है? तो याद रखेंगे डेढ़ सौ रुपये बढ़ा दिया गया है। नई दिल्ली में इंडिया स्किल 2023 का जो शुभारंभ है ये किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? तो धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा किया गया है, जो कि वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं।
बिहार में चौथे कृषि रोड मैप 2023 से 28 तक को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने लॉन्चिंग की है। मिशन चंद्रयान थर्ड पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? तो इसकी लॉन्चिंग धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा की गई है। तो फ्रेंड्स, ये था कल का Current Affairs. अगर डिटेल से जानना है तो एक बार कल की क्लास ज़रूर देख लीजिएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन Statick GK क्वेश्चन। दक्षिण अमेरिका के चौड़े वृक्ष रहित घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? पंपास। भारत में पहली बार राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया गया था? तो 5 अक्टूबर 2022 को मनाया गया था। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? 1948 में। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा को किसने शुरू किया था? तो लॉर्ड मेकाले के द्वारा शुरुआत की गई थी। डाम्फा जो वन्यजीव अभयारण्य है ये किस भारतीय राज्य में अवस्थित है? तो याद रखेंगे ये आता है मिजोरम में। संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कुल कितने स्थायी सदस्य हैं? पाँच। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो आर्टिकल 57 करता है। वर्ष 1906 में किसने कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। लावणी और तमाशा किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो याद रखेंगे ये महाराष्ट्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। कल के सेशन में आपसे जो सवाल पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन डी, यानी कि यूएसए में किया गया है। किस राज्य ने अपनी पहली थ्री डी प्रिंटेड इमारत का उद्घाटन किया? तो थ्री डी प्रिंटेड जो इमारत है इसका उद्घाटन केरल ने किया है। राइट आंसर था ऑप्शन बी। और केरल में कहाँ पर? तो तिरुवनंतपुरम में किया गया है। किसने गोरिल्ला युद्ध के तरीकों की शुरुआत की थी? तो उसका सही आंसर था ऑप्शन ए, मराठा ने की थी। 1761 के पानीपत की तीसरी लड़ाई में कौन पराजित हुए थे? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मराठा पराजित हुए थे। राइट आंसर था ऑप्शन बी। अब आप सभी के लिए सवाल हैं जिनके आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। तो पहला सवाल है कि पीएम मोदी ने इसरो के वैज्ञानिकों से कब तक चंद्रमा पर पहले भारतीय को भेजने का लक्ष्य रखने को कहा है? 2035, 2040, 2025 या फिर 2030?
अगला सवाल, डैनियल नोबोआ किस देश के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं? इक्वाडोर, युगांडा, इजराइल या फिर ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल किस तरह के पौधों को कहा जाता है? जलीय पौधे, शैवाल, मैंग्रोव पौधे या फिर मेडिटेरियस पौधे। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर है वो कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे। चिम्मनी जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ये किस प्रदेश में है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। तो इन सभी के जो आंसर है ना वो आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है ना वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर EXAMS ORBIT CLASSES से लोगो आपको दिखाई देगा। तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ के अलावा करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है वो आपको ईजिली कहाँ पर मिल जाता है, टेलीग्राम पर मिल जाता है। तो टेलीग्राम चैनल आप सभी ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी के साथ आपको बता दें कि अगर आपकी कोई भी आगामी परीक्षा है तो जनवरी से लेकर यानी कि जनवरी 2023 से लेकर दो आपका अगस्त 2023 और मार्च 2023 से लेकर अगस्त 2023 का करंट अफेयर की क्लासेस हो चुकी हैं। इसके अलावा जो सितंबर का करंट अफेयर का क्लास रहता है, यानी कि एक ही क्लास में संपूर्ण रिवीजन पूरे महीने का कराया जाता है, तो ये भी क्लास आपकी हो चुकी है। तो आप सभी एक बार चैनल पर जाकर देखिएगा तो ये इजीली आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चैनल पर यानी कि EXAMS ORBIT CLASSES पर आप जाकर देखेंगे तो ये क्लास आपको इजीली मिल जाएंगी। तो अगर आपकी कोई भी परीक्षा आगामी है तो एक बार इन क्लासेस को जरूर देख लीजिएगा, करंट अफेयर आपका यहाँ से कवर हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।